isha upnishad मूल मंत्र व्याख्या सहित। सृष्टि के प्रारंभ में परमात्मा मानवों के कल्याण हेतु वेद का उपदेश करता है। वेद समस्त सत्य विद्याओं का मूल है। उपनिषद विद्या का मूल भी वेद ही है, इसलिए उपनिषदों को वेदांग भी कहते हैं। भारतीय चिंतन में ही नहीं, मानव चिंतन में भी उपनिषदों का चिंतन उल्लेखनीय स्थान रखता है। उपनिषद भारतीयों के आध्यात्मिक चिंतन की विश्वसनीय स्रोत हैं। वेदों के पश्चात प्रमाणिक माने जाने वाले ग्रंथों में शीर्षस्थ हैं। उपनिषदों को वेदांत भी कहा जाता है, जिसका अर्थ है वेदों के अंतिम सिद्धांत। वैसे तो उपनिषदों की संख्या अनेक है, लेकिन वेदों के अनुकूल कुल 11 उपनिषद ईश, केन, प्रश्न, कंड, मुंडक, माण्डूक्य, ऐतरेय, तैत्तिरीय, श्वेताश्वतर, छान्दोग्य और बृहदारण्यक उपनिषद्-भवन की आधारशिला ईशा उपनिषद है। ईशा उपनिषद यजुर्वेद का चालीसवां अध्याय है, जिसमें कुल अठारह मंत्र हैं। ishaupnishad में हम जानेंगे कि ईश्वर सर्वज्ञ, सर्वशक्तिमान, आनंदमय, नित्य, अनादि, अनंत और निराकार सत्ता है। पहले मंत्र का अर्थ, यह सब जो कुछ पृथ्वी आदि पर चराचर वस्तु है, ईश्वर से आच्छादित है। उसी ईश्वर के दिए हुए पदार्थों से भोग कर किसी के भी धन का लालच मत कर। व्याख्या, उपनिषद की आदिम शिक्षा यह है कि मनुष्य उच्च प्रकार की आस्तिकता के भावों से अपने हृदय को भर ले। इसका साधन यह है कि मनुष्य ईश्वर को एक स्थान पर सीमित ना मानकर सर्वत्र और असीमित माने, अर्थात जिस प्रकार प्रत्येक वस्तु आकाश में है और प्रत्येक वस्तु के अंदर भी आकाश है, इसी प्रकार से ईश्वर भी जगत में ओतप्रोत हो रहा है। और इसी बात को स्पष्ट करने के लिए उपनिषद ने कहा है, ईशावास्यम इदम सर्वम सर्वम याकिच जगत्याम जगत, अर्थात ईश्वर इस संसार में सर्वत्र व्याप्त है। इसी भाव को किसी कवि ने कविता के माध्यम से कुछ यूं व्यक्त किया है, उसकी रोशनी से ही जरा जरा नुमाया है, हर बूंद में वही समंदर समाया है। अतीत में घटे बड़े से बड़े युद्धों से लेकर छोटे छोटे झगड़ों और फसादों का सिर्फ एक ही कारण रहा है, या तो किसी जाति का स्वत्व छीना गया, उसके अधिकार छीने गए, या उसकी स्वतंत्रता में बाधा पहुंचाई गई। ऐसी स्थितियां जन्म ना लें, इसलिए उपनिषद कहता है, हे मनुष्य, किसी की स्वतंत्रता और धन का अपहरण मत कर। ना किसी का स्वत्व छीना जाए, ना किसी की स्वतंत्रता में बाधा पहुंचाई जाए, तो अशांति का जन्म ही क्यों कर होगा। दूसरे मंत्र का अर्थ, कर्मों को करता हुआ ही सौ वर्ष तक जीने की इच्छा कर। इस प्रकार तुझ मनुष्य में कर्म लिप्त नहीं होता, इसके अतिरिक्त अन्य कोई मार्ग नहीं। व्याख्या, मनुष्य द्वारा की गई चेष्टाओं या प्रयासों को दो भागों में बांटा गया है, पहला कर्म, दूसरा अकर्म। मनुष्य द्वारा किए गए प्रयास या चेष्टाएं जो धर्म युक्त हैं उसे कर्म कहते हैं। यह दो प्रकार का है, सकाम कर्म और निष्काम कर्म। दूसरा, वे प्रयास या चेष्टाएं जो अधर्म से युक्त हैं वे अकर्म की श्रेणी में आते हैं। उपनिषद ने मनुष्य को सौ वर्ष तक या जीवन पर्यंत कर्म करने और अकर्म से बचने को कहा है। इसके अतिरिक्त कल्याण का दूसरा कोई मार्ग नहीं।
इस प्रकार उपनिषद ने मुख्यतः प्रथम पांच बिंदुओं पर प्रकाश डाला है, जिसे आत्मसात करके मनुष्य ब्रह्म विद्या में प्रवेश करने का अधिकार प्राप्त कर लेता है। पांच बिंदु इस प्रकार हैं। पहला, संपूर्ण ब्रह्मांड में ईश्वर को सर्वव्यापक मानना। दूसरा, जगत के भोग्य पदार्थों में ममता को छोड़कर अपना प्रयोग अधिकार समझना। तीसरा, किसी की वस्तु या अधिकारों को ना छीनना। चौथा, सदैव कर्म करना। पांचवा, जीवन पर्यंत आत्मा के अनुकूल आचरण करना। तीसरे मंत्र का अर्थ, जो कोई आत्मा के विरुद्ध आचरण करने वाले मनुष्य हैं, वे मरकर गहरे अंधेरे से आच्छादित हुए लोक योनियों को प्राप्त होते हैं। व्याख्या, आत्मा स्वभाव से शुद्ध और पवित्र है, यह किसी भी प्रकार के ईर्ष्या, द्वेष आदि दोषों से लिप्त नहीं। इसलिए उपरोक्त मंत्र में आत्महनन अर्थात आत्मा के विरुद्ध कार्य को निषिद्ध ठहराया गया है। मंत्र में अंधकार ज्ञान को और प्रकाश ज्ञान को कहा गया है। जो व्यक्ति आत्मा के विरुद्ध आचरण करते हैं, मरने के पश्चात अज्ञान रूपी अंधकार से युक्त स्थान विशेष पर जन्म को प्राप्त होते हैं। इसका जीवंत उदाहरण इराक, सीरिया, यमन आदि स्थान हैं, जहां दया धर्म का नामो निशान नहीं, जहां सुख प्राप्ति के ये सद्गुण विद्यमान नहीं, वह स्थान अंधकार के ही समान है। चौथे मंत्र का अर्थ, वह ब्रह्म अचल, एक रस, एक तथा मन से भी अधिक वेग वाला है, क्योंकि सब जगह पहले से ही पहुंचा हुआ है। उस ब्रह्म की प्राप्ति इंद्रियों से नहीं होती। वह अचल होने पर भी दौड़ते हुए अन्यों को उल्लंघन किए हुए है। उस ब्रह्म के भीतर वायु जलों को मेघ आदि के रूप में धारण करता है। व्याख्या, उपनिषद में बताया गया है कि ईश्वर सदैव एक रस रहता है, अर्थात उसमें अभी बदलाव या विकार नहीं आता। इसी भाव को व्यक्त करने के लिए आगे ब्रह्म के इन्हीं गुणों का वर्णन करते हुए कहा गया है। पहला, वह मन से भी अधिक वेग वाला है, क्योंकि वह प्रत्येक जगह पहले से ही विद्यमान है, इसलिए वह सर्वदेशी है। दूसरा, वह ब्रह्म इंद्रियों से प्राप्त नहीं होता, क्योंकि ज्ञात वस्तु जड़ और ज्ञाता चेतन है। उदाहरण के लिए मान लो हमारी निगाह चमकते सूर्य पर पड़ी, इस स्थिति में आंखें नहीं जानती उसने क्या देखा, क्या दिखाई दिया, इसे जानने वाला आत्मा है। इससे स्पष्ट है आंखें देखती नहीं बल्कि दिखाने में सहायक होती हैं। इसी प्रकार ईश्वर की प्राप्ति इंद्रियों द्वारा नहीं होती, बल्कि इंद्रियां ईश्वर प्राप्ति में सहायता करती हैं। तीसरा, उसी ब्रह्म के अंतर्गत वायु जलों को धारण किए रहता है। जगत का कोई भाग ऐसा नहीं जहाँ वायु ना हो, और जहाँ कहीं स्पष्ट रूप से वायु नहीं वहाँ आकाश है, ईथर है। इस प्रकार से जगत व्यापी वायु उस ब्रह्म के अंतर्गत अपना कार्य करता है। पांचवें मंत्र का अर्थ, वह ब्रह्म गति देता है परंतु स्वयं गति में नहीं आता। वह दूर भी है और समीप भी, वह इन सब के अंदर भी है और बाहर भी।
छठे मंत्र का अर्थ, जो कोई संपूर्ण जगत को ईश्वर में देखता है और संपूर्ण जगत में ईश्वर को देखता है, वह निंदित नहीं होता। व्याख्या, जो मनुष्य संपूर्ण संसार को उस ब्रह्म के अंदर और ब्रह्म को संपूर्ण भूतों के अंदर देखता है, वह घृणा रहित हो जाता है, क्योंकि जब ब्रह्म प्रत्येक प्राणी के अंतर्गत है तो प्रत्येक प्राणी के शरीर ईश्वर के मंदिर ही हुए, जिस कारण प्रत्येक प्राणी घृणा रहित हो एक दूसरे से प्रेम ही करेगा। सातवें मंत्र का अर्थ, जिस अवस्था में विशेष ज्ञान प्राप्त योगी की दृष्टि में संपूर्ण चराचर जगत परमात्मा हो जाता है, उस अवस्था में ऐसे एकत्व देखने वाले को कहाँ मोह और कहाँ शोक। व्याख्या, उपनिषद वाक्य एक अवस्था विशेष का संकेत करता है। वह अवस्था कौन सी है, यही प्रश्न है जिस पर विचार करना है। योग के अंगों में प्राणायाम के पश्चात पांचवें अंग से शरीर के भीतर इष्ट परिवर्तनों के करने का विधान है। मनुष्य की शक्ति अंतः और बाह्य कारणों में साधारणतया फैली हुई रहती है, इसलिए योगी के सिवाय कोई अन्य मनुष्य अपनी पूर्ण शक्ति को किस काम में नहीं लगा सकता। जब योगी अपनी संपूर्ण शक्ति को अपने भीतर एकत्र करना चाहता है, तब यह उद्देश्य प्रत्याहार के अभ्यासों द्वारा पूरा किया जाता है। प्रत्याहार संपूर्ण शक्ति को केंद्रित करने की कार्यप्रणाली का ही नाम है। प्रत्याहार द्वारा एकत्र शक्ति को किसी एक लक्ष्य पर लगा देने का नाम धारणा है और उसी एकत्रित शक्ति को किसी एक स्थान पर ना लगाकर आत्मा में लगा देने का नाम ध्यान है और इसी की उच्च अवस्था को समाधि कहते हैं। ध्यान को समझने में आमतौर पर लोगों से गलती हो जाती है। निराकार ईश्वर के ध्यान की बात आते ही लोग कहने लगते हैं, जिसकी कोई शक्ल नहीं, सूरत नहीं, रूप नहीं, तो भला उसका ध्यान कैसे किया जाता है। ऐसे पुरुषों के मत अनुसार ध्यान किसी बाह्य रूप रंग वाली वस्तु को भीतर हृदय में लाने का नाम है, परंतु बात इससे सर्वथा विपरीत है। ध्यान बाहर से किसी वस्तु को भीतर लाने को नहीं कहते, किंतु भीतर जो कुछ भी हो उस सबको निकालकर बाहर फेंक देने का नाम है। इसलिए सांख्य दर्शन के आचार्य कपिल ने कहा है, ध्यानम निर्विषयम मनः, अर्थात ध्यान मन को निर्विषय करने को कहते हैं। यही वह अवस्था है जिसका उपयुक्त मंत्र में उल्लेख है। इस अवस्था को प्राप्त कर लेने से ही योगी एकत्वदर्शी हो जाता है। समस्त चराचर जगत में योगी ब्रह्म के सिवाय कुछ नहीं देखता। यही वह अवस्था है जिसमें मनुष्य के मन में यह विचार उत्पन्न होता है कि सब जीव एक ही हैं और उसी जीवात्मा ने कर्मों का फल भोगने के लिए यह नाना प्रकार के रूपों को ग्रहण किया है, तो उसको अपने और अन्य पशुओं के बीच में कोई भेद प्रतीत नहीं होता। उक्त दशा में ना तो उसे कोई भ्रम ही उत्पन्न होता है, ना किसी को मित्र अथवा किसी को शत्रु ही मानता रहता है, किंतु वह सब संसार में एकता को ही अनुभव करता है। ऐसे में एक श्रुति अवलोकनीय है। एक बार एक साधु नदी में स्नान कर रहे थे। अचानक उनकी दृष्टि एक डूबते हुए बिच्छू पर पड़ी। उन्होंने उसे बचाने के लिए प्रयत्न किया। वो जितनी बार बिच्छू को पकड़ते, बिच्छू उतनी बार उन्हें डंक मारता। यद्यपि बिच्छू बार बार डंक मार रहा था, तथापि उस साधु ने उसे बचा लिया, क्योंकि साधु एकत्व में स्थिर था। उसकी नजर में डूबने वाला बिच्छू नहीं बल्कि आत्मा था।
आठवें मंत्र का अर्थ, वह ईश्वर सर्वत्र व्यापक है, जगत उत्पादक, शरीर, शारीरिक विकार रहित, नाड़ी और नस के बंधन से रहित, पवित्र, पाप से रहित, सूक्ष्मदर्शी, ज्ञानी, सर्वोपरि, वर्तमान, स्वयं सिद्ध, अनादि, प्रजा के लिए ठीक ठीक कर्म फल का विधान करता है। व्याख्या, इस मंत्र में ईश्वर के मुख्य गुणों पर प्रकाश डाला गया है। वे इस प्रकार हैं। ईश्वर सर्वदेशी है। यह ईश्वर का पहला गुण है जो ब्रह्म विद्या के विद्यार्थी के हृदय में सबसे पहले अंकित हो जाना चाहिए। बिना इसको समझे, बिना इस पर श्रद्धा और विश्वास किए हम ब्रह्म विद्या के स्वच्छ और उन्नत पथ की ओर कदम भी नहीं बढ़ा सकते। ईश्वर का दूसरा गुण है एकत्व, अर्थात ईश्वर एक ही है, दूसरा, तीसरा, चौथा आदि नहीं। इसका उपासक को दृढ़ विश्वास होना चाहिए। ईश्वर का तीसरा गुण शुक्रम, अर्थात जगत का आदिमूल कारण होना है। ईश्वर का चौथा गुण शुद्धम है, अर्थात ईश्वर की शुद्धता को लक्ष्य में रखते हुए ईश्वर की समीपता प्राप्त करने के लिए उपासक को जल से शरीर, सत्य से मन, विद्या और तप से आत्मा और निर्मल ज्ञान से बुद्धि को शुद्ध करना चाहिए, तभी वह ब्रह्म विद्या का विद्यार्थी बन सकता है। ईश्वर का पांचवा गुण अपाप विद्धम है। मनुष्य को भी निष्पाप बनने के लिए पाप के मूल विपरीत मिथ्या ज्ञान का बहिष्कार करना चाहिए। कवि ईश्वर का छठा गुण है। कवि क्रांतदर्शी, सर्वद्रष्टा तथा सर्वज्ञ को कहते हैं। मनीषी ईश्वर का सातवां गुण है, जो ईश्वर के पूर्ण ज्ञानी होने की घोषणा करता है। ईश्वर का आठवां स्वयंभू गुण प्रकट करता है कि ईश्वर अपनी सत्ता से आप स्थिर है, वह किसी का मोहताज नहीं। फलदाता गुण ईश्वर का नौवां गुण है। ईश्वर अनादि प्रजा जीव के कर्मों के फलों का यथार्थतः ठीक ठीक विधान किया करता है। कर्म का फल न्यून या अधिक नहीं हो सकता। नौवें श्लोक का अर्थ, वे लोग घोर अंधकार को प्राप्त होते हैं जो अविद्या की उपासना करते हैं, और इससे भी अधिक अंधकार को वे प्राप्त होते हैं जो विद्या में ही रत हैं। दसवें श्लोक का अर्थ, ज्ञान का और ही फल कहते हैं, कर्म का और ही फल कहते हैं, ऐसा हम धीर पुरुषों से सुनते हैं जिन्होंने हमारे लिए उपदेश दिया। ग्यारहवें मंत्र का अर्थ, जो ज्ञान और कर्म इन दोनों को साथ साथ जानता है वह कर्म से मृत्यु को तैरकर ज्ञान से अमरता को प्राप्त होता है। नौवें, दसवें और ग्यारहवें मंत्र की व्याख्या। नवें मंत्र में कहा गया है कि जो केवल कर्म का आश्रय लेते हैं वे अंधकार में पड़ते ही हैं, जबकि वे उनसे भी अधिक अंधकार में पड़ते हैं जो केवल ज्ञान का आश्रय लेते हैं। इसका कारण यह है कि ज्ञान मात्र का कोई फल नहीं मिलता जब तक उसे कर्म द्वारा कार्य रूप में ना लाया जाए, और जब तक ज्ञान नहीं तब तक उचित कर्म भी नहीं किया जा सकता।
इसलिए उपनिषद ने ग्यारहवें मंत्र तक आते आते पूर्णतः स्पष्ट कर दिया कि जो ज्ञान और कर्म दोनों का संतुलित रूप से साथ साथ सेवन करता है, वह कर्म से मृत्यु को तैरकर ज्ञान से अमरता को प्राप्त होता है। यह बात कभी किसी अध्यात्म विद्या के विद्यार्थी को नहीं भूलनी चाहिए। अब कर्म और ज्ञान का क्षेत्र क्या होना चाहिए, इसका वर्णन आगे के तीन मंत्रों में किया गया है। इन मंत्रों में विद्या और अविद्या का महत्वपूर्ण सिद्धांत वर्णन किया गया है। ज्ञान को विद्या कहते हैं और अज्ञान को अविद्या। जहाँ अविद्या है वहाँ अंधकार यानी दुख है। महर्षि वेदव्यास के अनुसार अविद्या समस्त दुखों का कारण है। आत्मा के स्वाभाविक गुण ज्ञान और कर्म दो ही हैं। ज्ञान प्राप्त करके उसको कार्य रूप में परिणत करना ही मनुष्य जीवन का सबसे बड़ा उद्देश्य है। इसलिए मंत्र नौ में कहा गया है कि केवल ज्ञान या केवल कर्म का सेवन करना अंधकार में पड़ना है। वैदिक ज्ञान और कर्म मुक्तिदायक है तथा आधुनिक ज्ञान और कर्म उद्देश्यहीन है। इसलिए ये जन्म मृत्यु के बंधन को छुड़ाने की जगह उस बंधन को और भी मजबूत करने के काम में लगे हुए हैं। वर्तमान समय में परमाणु बम, हाइड्रोजन बम, भांति भांति की मिसाइलें इसलिए बनाई जा रही हैं कि भावी अनिवार्य युद्ध में शीघ्र से शीघ्र अधिक से अधिक मनुष्यों का संहार किया जा सके। आजकल नासा और इसरो जैसी अंतरिक्ष एजेंसियां करोड़ों रुपए मात्र यही देखने में बर्बाद कर देती हैं कि फला ग्रह पर जल है या नहीं, अथवा फला ग्रह पर जीवन है अथवा नहीं। मतलब जहां जीवन है, आधुनिक विज्ञान उसे भांति भांति के प्रदूषणों से बर्बाद करने पर तुला है, और जहां जीवन की संभावनाएं ना के बराबर हैं, वहां जल और जीवन खोज रहा है। यही तो है निरुद्देश्य ज्ञान और कर्म। कितना हास्यप्रद है ये, आदि छोड़ पूरी पर धावा। अतः स्पष्ट है कि आधुनिक ज्ञान और कर्म निरुद्देश्य है, जो निश्चित को छोड़कर अनिश्चित की ओर भाग फिर रहा है, जो प्राणियों के संहार में लीन है, जबकि वेदों का ज्ञान और कर्म मनुष्य को अमर बनाने के उच्चतम साधन है। बारहवें मंत्र का अर्थ और व्याख्या। घोर अंधकार में जाते हैं जो अनादि प्रकृति की उपासना करते हैं, उनसे अधिकतर वे अंधकार में घुसे हुए हैं जो प्रकृति जन्य कार्यों में लगे हुए हैं। जो मनुष्य अज्ञानता के कारण प्रकृति को ईश्वर समझकर उसकी उपासना से सुख की इच्छा करते हैं, वे बहुत ही अज्ञान के अंधकार में फंसे हुए अपने आप को दुखी देखते हैं। यद्यपि दुख सुख जीवात्मा का धर्म नहीं, किंतु मन का धर्म है, परंतु अज्ञानी मनुष्य जिनकी बुद्धि प्रकृति की उपासना से बिगड़ जाती है, मन के धर्म अपने में अनुभव करने लगते हैं। प्रकृति के उपासक इतने अज्ञानी हो जाते हैं कि उनको अपना ज्ञान भी नहीं रहता, और वे मनुष्य जो प्रकृति को ईश्वर समझकर उसकी उपासना से सुख की इच्छा करते हैं, वह उनसे अधिक बुरी दशा में पहुंच जाते हैं। प्रश्न, कारण प्रकृति के उपासक कौन मनुष्य हैं? उत्तर, जितने नास्तिक मनुष्य जो केवल प्रकृति से जगत की उत्पत्ति मानते हैं, वह सब प्रकृति के उपासक हैं। उनको सांसारिक विषय भोग के अतिरिक्त कोई काम अच्छा नहीं प्रतीत होता। वह आत्मा को प्रकृति के एक विशेष रचना का प्रभाव रूप समझते हैं, मानो उनका अपनी सत्ता का भी ज्ञान नहीं रहता।
प्रश्न, कार्य प्रकृति के उपासक कौन मनुष्य हैं? उत्तर, मूर्ति पूजक, धन पूजक इत्यादि जितने मनुष्य हैं, वह सांसारिक वस्तुओं से सुख की इच्छा करते हैं, वह सब कार्य प्रकृति के उपासक हैं। प्रश्न, ना तो मूर्ति पूजक ही मूर्ति को ईश्वर मानते हैं और ना धन पूजक ही धन को ईश्वर मानते हैं, इस कारण यह प्रकृति को ईश्वर मानने वाले नहीं हैं। उत्तर, जो मनुष्य ईश्वर की उपासना करते हैं वह किस निमित्त करते हैं? केवल आनंद अर्थात सुख की इच्छा से। प्रकृति सत है, जीवात्मा सतचित है, परमात्मा सतचित और आनंद है। जीव में आनंद का अभाव है और उसे आनंद की इच्छा रहती है, इस कारण वह आनंद स्वरूप परमात्मा की उपासना प्रेम से करता है। अब जो मनुष्य प्रकृति से उत्पन्न हुए द्रव्यों को सुख का साधन समझते हैं, वह वास्तव में धन को परमेश्वर समझते हैं, क्योंकि बिना सुख की इच्छा के मनुष्य किसी वस्तु की उपासना नहीं कर सकता और जिसकी उपासना यथार्थ सुख के लिए की जाए वही ध्येय परमेश्वर है। तेरहवें मंत्र का अर्थ, कार्य जगत का और ही फल बताते हैं और कारण प्रकृति का और ही फल बताते हैं। ऐसा धीर पुरुष हमारे लिए निर्णय पूर्वक उपदेश कर गए हैं। व्याख्या, जो मनुष्य कार्य जगत की उपासना करते हैं उनको दुख से मिला हुआ क्षणिक सुख कभी-कभी मिलता है, परंतु दुख सदैव के लिए नष्ट नहीं होता। वह मंद बुद्धि होकर जन्म मरण के बंधन रूप संसार सागर में डुबकियां खाता रहता है। विद्वान लोग ऐसा कहते हैं, जो जड़ रूप कारण की उपासना करता है वह प्रकृति में डूब जाता है। ऐसा विद्वानों से हम सुनते आए हैं। सारांश यह है कि प्रत्येक मुक्ति के जिज्ञासु का कर्तव्य है कि विद्वानों से कार्य जगत और कारण की उपासना के परिणामों को पृथक पृथक ज्ञात करने का उद्योग करें और विद्वान मनुष्य को उनका यथार्थ ज्ञान उत्पन्न करावें, जिससे वे मुक्ति के मार्ग को अनुभव करके उस पर चल सकें। चौदहवें मंत्र का अर्थ, कार्य जगत को और कारण जगत को जो इन दोनों को जानता है वह कारण जगत से मृत्यु को तर के कार्य जगत से मोक्ष को प्राप्त होता है। व्याख्या, पिछले मंत्र में यह बतलाया गया है कि कार्य जगत की उपासना से अमुक फल प्राप्त होता है, कारण की उपासना से अमुक प्रकार का पहल प्राप्त होता है, तथा यह भी प्रकट हो गया कि दोनों उपासना से मुक्ति नहीं हो सकती, क्योंकि जीव को जिस आनंद की आवश्यकता है कार्य कारण रूप प्रकृति उससे रहित है। जिस वस्तु में जो गुण नहीं है उसकी उपासना से वह गुण कैसे प्राप्त हो सकता है? जैसे किसी मनुष्य को गर्मी ने सताया हो और वह उससे बचने के लिए अग्नि की उपासना करे, अर्थात अग्नि के निकट बैठे, तो उसका ताप और बढ़ जाएगा, ना कि किसी प्रकार कम होगा। जीव को अल्पज्ञता के कारण दुख होता है और वह अज्ञानी उससे छूटने के लिए प्रकृति की उपासना करेगा तो उसका ज्ञान बढ़ने के प्रत्युत कम होकर और भी दुख को बढ़ा देगा। अतः प्रकृति की उपासना से मुक्ति का निषेध करके अब मुक्ति कैसे होगी उसे बताते हैं। जो मनुष्य जन्म मरण के नियमों और उनके कारणों को भले प्रकार साथ साथ जानता है, अर्थात इस बात को समझता है कि जन्म मरण शरीर की दशाएं हैं और जो उत्पन्न होता है उसका नाश होना आवश्यक है, अतः शरीर की आवश्यकताओं को जो अपने से पृथक समझता है वह जन्म मरण के बंधन से दुख से छूटकर शरीर की विद्यमानता में ही मुक्ति की दशा को पहुंच जाता है, जीवन मुक्त हो जाता है।
पंद्रहवें मंत्र का अर्थ, सत्य का मुख स्वर्ण के पात्र से ढका हुआ है। हे पूषण, उस सत्य धर्म के दिखाई देने के लिए तू उस आवरण को हटा दे। व्याख्या, संसार की चमक दमक वाली लुभावनी चीजें ही स्वर्ण पात्र हैं, जो मनुष्य को प्रलोभन में लाकर उसे सत्य पथ से विमुख कर दिया करते हैं। यही माया है, क्योंकि इस संसार में जो कुछ भी लुभाने वाला या आसक्त करने वाला है वो ही माया है। माया के अधीन होने से मोह उत्पन्न होता है और मोह से बुद्धि का नाश तथा बुद्धि के नाश से अविद्या, और अविद्या ही दुख का कारण है। इस कथन को स्पष्ट करते हुए स्वामी दयानंद लिखते हैं, मनुष्य का आत्मा सत्य असत्य को जानने वाला है, तथापि अपने प्रयोजन की सिद्धि, हठ, दुराग्रह और अविद्या आदि दोषों से सत्य को छोड़ असत्य में झुक जाता है। मनुष्य क्यों चोरी करता है? धन के लालच से। मनुष्य क्यों किसी को ठगता है? धन के लालच से। सत्य से विमुख होने का कारण माया या लुभाने वाली वस्तुएं ही हुआ करती हैं। इसलिए मंत्र में प्रार्थना की गई है कि हे पालन करने वाले ईश्वर, इस माया अथवा प्रलोभन रूपी आवरण सत्य से उठ जाए, जिससे सत्यता हमसे और हम सत्यता से पृथक ना हो, क्योंकि सत्य ही धर्म है और धर्म ही सत्य है, यानी सत्य और धर्म एक दूसरे के प्राय ही हैं। यही कारण है जब कोई सत्य कहता है तब कहा जाता है धर्म कहता है, और धर्म कहने पर कहा जाता है कि सत्य कहता है। सोलहवें मंत्र का अर्थ, हे सर्वपोषक, अद्वितीय, न्यायकारी, प्रकाश स्वरूप प्रजापति, ताप दूर कर सुखप्रद तेज को प्राप्त करा, जो आपका अत्यंत मंगलमय रूप है। आपके उस रूप को देखता हूँ, इसलिए जो वह पुरुष ईश्वर है वह मैं हूँ। व्याख्या, मंत्र में सच्चिदानंद स्वरूप ईश्वर से सच्चित जीव को सच्चिदानंद बना देने की याचना की गई है। सत चित दो शब्दों से मिलकर बना है, सत्य और चेतन। आत्मा सत्य है, यानी कभी इनका नाश नहीं होता, और चेतन भी है, यानी आत्मा में स्वयं का विवेक भी है। परंतु आत्मा आनंद में नहीं है, बल्कि आनंद खोजता रहता है। आत्मा को आनंद की प्राप्ति का साधन भी इसी उपनिषद में बताया गया है। वह साधन है ईश्वर के उन गुणों को जिनका विवरण मंत्र में है, जीव को अपने में धारण करना चाहिए। पहला, पूषण। मनुष्य को सबका पोषक होना चाहिए। उसका हृदय इतना प्रेममय हो जाना चाहिए कि किसी को भी दुखी ना देख सके। दूसरा, एक ऋषि, उसे उपासक श्रेणी में अपने गुण और कारण की दृष्टि से अद्वितीय होने के लिए यत्न होना चाहिए। तीसरा, यम, उसे न्याय पथ का अचूक पाथिक होना चाहिए। कभी अन्याय और अत्याचार का विचार भी उसके मन में नहीं आना चाहिए। चौथा, सूर्य, उसे अपने अंतःकरण को अज्ञान के अंधकार से स्वच्छ रखना चाहिए तथा सत्य के प्रकाश से प्रकाशमय बनाने का यत्न करते रहना चाहिए। पांचवा, प्रजापति, जिस प्रकार प्रजापति अपनी प्रजा की रक्षा किया करता है, उसी प्रकार का रक्षक बनने का उसे प्रयत्न करना चाहिए। जब उपासक इन गुणों से संपन्न हो जाता है, तब इस अवस्था में जीव को ब्रह्म के समान ही माना जाता है। इस प्रकार ब्रह्म पद को प्राप्त हुआ जीव सादी ब्रह्म है, असली ब्रह्म तो अनादि ही है।
सत्रहवें मंत्र का अर्थ, शरीरों में आने जाने वाला जीव अमर है, परंतु यह शरीर केवल भस्म पर्यंत है। इसलिए अंत समय में हे जीव, ओम का स्मरण कर, निर्बलता दूर करने के लिए स्मरण कर, अपने किए हुए का स्मरण कर। अठारहवें मंत्र का अर्थ, हे प्रकाश स्वरूप, तेजस्वी ईश्वर, ऐश्वर्य की प्राप्ति के लिए अच्छे मार्ग से हमको चलाइए। आप हमारे संपूर्ण कर्मों को जानने वाले हैं। हमको उल्टे मार्ग पर चलने रूप पाप से बचाइए। इसलिए आपको हम बार बार नमस्कार करते हैं। व्याख्या, यह मंत्र इस उपनिषद का अंतिम मंत्र है। आर्य शैली के अनुसार सारा यत्न करके भी अंत में मनुष्य को ईश्वर ही की दया का आसरा लेना चाहिए। उसी के अनुसार इस प्रार्थना विधायक मंत्र के साथ उपनिषद समाप्त होता है। मंत्र में उल्टे मार्ग पर चलने को पाप कहा गया है। उस उल्टे पाप के मार्ग पर ना चलकर सीधे पुण्य मार्ग का पथिक बनने के लिए ईश्वर के ही पथ प्रदर्शक होने की आवश्यकता होती है। वही आदि गुरु है, वही महान शिक्षक है, उसी का आश्रय लेने से बेड़ा पार हो सकता है। इसलिए सब कुछ यत्न करने पर भी अंत में उसी ईश्वर का आश्रय लेना चाहिए। यहाँ ishaupnishad समाप्त होता है।